अरहान खान को मिली एक लीगल नोटिस क्या रश्मी ने भेजी है ये लीगल नोटिस देवोलिना ने किया इस बात का खुलासा रश्मी देशा के घर को यूज करने के लिए भेजी गई लीगल नोटिस तो आईए जानते है बिग बॉस सीजन 13 अपने अंतिम चरण पर है और इसी शो के दौरान शो के हो सलमान खान ने अरहान खान का साच सब के सामने लाया था कि वो एक बीवी बच्चे वाला आदमी है ये सब खुलासा तब हुआ जब अरहान खान ने अपने प्यार की फीलिंग्स रश्मी देशाई के सामने बयान की थी और हमने रश्मी को उसी सेम तरीके से रस्पॉंड करते हुए भी देखा था पर जब सलमान ने ये बताया तब रश्मी को ताजब हुआ और वो बहुत ही अपसेट हो गई थी लेकिन उन्होंने तब ये भी कहा था कि उन्हें अरहान ने ये सच पहले से ही बताया था वही सलमान ने कई बार ये भी कहा है कि ऐसी खबरे आई कि अरहान के फैमिली मेंबर्स रश्मी का घर यूज कर रही है वेबसाइट पिंक पिला पे स्टेट किया गया था कि रश्मी ने अरहान को अपने घर आकसेस दिया है औरहान के family members इसी के चलते रश्मी के घर में रह रहे है उस report में ये भी बताया है कि रश्मी के friends, family members ये सब जानते थे बट उनके हाथ बंदे हुए थे अब ये सब कुछ वापस से सामने आया जब रश्मी का connection बन कर आई देवोलीना ने बीते सोंवार के एपिसोड में रश्मी को कहा अरहान को एक legal notice भेजी गई है दरसल अरहान की बेहन और मा रश्मी के घर पर रह रही थी देवोलीना ने Times of India के interview में कहा था society members ने legal notice send की है वही दूसरी होर ये भी खबरे आ रही है कि रश्मी ने अरहान के साथ अपने सारे रिष्टे नाते तोड़ दिये है वैसे एक source from the sets ने reveal किया है कि रश्मी ने एक message हिमानशी अन्देवोलीना के थुरू बेजा है to her family and team कि उनको अरहान के साथ कोई रिष्टा नहीं रखना है तो क्या कहना है आपका इस legal notice के movement को लेकर do let us know your views तब तक stay tuned with us